आज हम डिसकस करने वाले हैं कि आप अपनी mental health को कैसे अच्छा रख सकते हैं आज हम डिसकस करने वाले हैं कि कैसे आपकी overall health बढ़ी हो सकती है World Health Organization ये बोलता है कि एक इनसान अगर good health चाहता है उसको चार parameters उसके सही होने चाहिए physical health, mental health, social health and spiritual health अगर आपकी ये चारो areas completely आप इन में healthy हैं तब भी आप healthy life जी पाएंगे मतलब आपकी physical health सबसे बहले सही होने चाहिए mental health आपका सोचने का नजरी आपका brain यूस्ट करने का तरीका वो mental health आपका बिलकुल सही होना चाहिए social आप लोगों के बीच में कैसे रहे हैं because हम social animals हैं हम communities में रहते हैं ठीक है तो हम गलत तरीके से नहीं रह सकते हैं उसके बाद spiritual health ठीक है आप spiritual level पर अपने आपके साथ कितने ज़्यादा connected है spiritual level होता है कि आप meditation कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं आप deeper level पर जाके चीजों को सोच और समझ सकते हैं कि नहीं समझ सकते हैं ठीक है चीज पर काम करते ही नहीं है कि उनको पता ही नहीं है हम बोलते हैं कि हमें अच्छी health चाहिए पर पता ही नहीं है कि अच्छी health की definition क्या है लोगों को क्या challenges आ रहे हैं मैं world health organization की आपको एक report दिखाना चाहूँगा recent जिसमें बताया कि 300 million से जादा लोगों को worldwide mental health issues हैं मतलब depression, anxiety या बहुत बड़े level पे तो 60 to 65 million लोगों को इंडिया में mental health issues हैं जो कि 6-7% population हो जाती इंडिया की which is huge number साड़े चे 7% population थोड़ा number नहीं होता है 65,000 से 75,000 लोग तो ऐसे हैं जिनको psychiatrist की जरूरत है और मतलब उनको बहुत urgently treatment की जरूरत है और पिछले 10 साल में 18% लोगों के mental health issues बड़े हैं एक करोड से दो करोड ऐसे लोग हैं जिनको schizophrenia या bipolar disorders हो रहे हैं schizophrenia बहुत ही बड़े level पे अगर mental health issues हो ठीक है तो उसे schizophrenia बोलता है schizophrenia काफी जादा बुरा disease होता है कि एक इनसान जिससे continuous anxiety में रहता है जो समझ नहीं पाता ठीक है तो ऐसी situations में उन्हें hospitalized भी करवाना पड़ता है bipolar disorders ऐसा होता है कि brain बिल्कुल work नहीं करता है कि इनसान usually किसी ना किसी चीज़ से लेके addicted हो जाता है और काफी जादा problems बढ़ जाती है and mental health issues बहुत बड़ी problems को create कर रहा है and awareness नहीं है लोगों पता नहीं होता क्यों है कैसे ठीक करना है और धीरे धीरे करके बढ़ती जाती है problems and आपने ये सारे के सारे points को अच्छे से note down करना है and make sure आप अच्छे से उनको समझें उन पे काम करें and आपकी completely life ये change हो जाएगी I am very sure आपको ये बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेंगे पर इच पॉइंट बिल्कु साइंटिफिकली बेस और मैं आपको explain करूंगा कि कैसे आप अपनी life को बढ़िया कर सकते mental health issues से बढ़ सकते आने वाले टाइम पे और overall आपकी life की quality कैसे बढ़ सकती है सबसे first point आता है poor relationships आज की डेट में लोगों के रिष्टे बहुत ज़्यादा खराब है ठीक है अपनी family के साथ आसपास लोगों के साथ तो उसकी वज़ह से आपको instantly negativity feel होने लग जाती है अगर वो इनसान present उसको देखते ही अब आठ गंटे उस office में रह रहे हैं which means 30% of your life 30% आपकी जिंदगी वहाँ पे है तो 30% आपको 30% लाइफ उस इंसान की वज़ह से negativity फील होगी बिगर्स आपको उसके साथ रिष्टा गराब है अब आप घर पे आए घर पे भी आपके अगर दस लोग रहते हैं दो के साथ तीन के साथ आपका बहुत जादा लोग अकसर इस पूर रिलेशन्शिप्स की वज़ह से बहुत जादा प्रॉब्लम स्वेस करते हैं और उनकी मिंटल हिल्स कभी भी ठीक नहीं हो पाती है अगर आपके आसपास के लोगों के साथ आपके रिलेशन्शिप्स अच्छे हैं अगर आपके रिलेशन्शिप्स अच्छे नहीं आपको काफी ज़्यादा इशू जाते रहेंगे और आपकी प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी ओके second point है no socialization और no kind of attachment to any community देखो लोग socialize नहीं करते हैं अगर हम घर पे बैठे रहेंगे कमरे में बैठे रहेंगे किसी से मिलेंगे नहीं किसी से बातचीत नहीं करेंगे तो हमारे mental health issues बहुत ज़दा बढ़ जाते हैं अगर आप compare करेंगे पूरी दुनिया को इंडिया से इंडिया में actually mental health issues कम है उसके दू-तिन reasons जो scientists ने बताए पहला reason है इंडिया में family का concept है जाधा दर्फ अगर आप western countries में जाएंगे जैसे हम भी USDA हमने नोटेस किया कि 95-96% लोगा केले रहते हैं और एक age के बाद तो अगर बच्चा भी उनके साथ तो वो एक age के बाद communities और उस communities की वजह से actually लोग कम depression में जा रहे हैं ठीक है तो जैसे गुरुमक सर भी बोलते हैं कि गुरु होना जिंदगी में बहुत ज़्यादा जरूरी है तो वो गुरु होने की वजह से actually जब आप communities में जाते हैं आपको फायदा होता है जैसे यह भी हमारी community है आप साथ मे अभी हम सब लोग बैठे हैं call सुन रहे हो आप लोग ठीक है मैं आपके साथ share कर रहा हूं पर आप सब लोग इतने लोग हो तो आपको जादा मजा आ रहा है आप सेम mission पे काम कर रहे हैं अपनी health को अच्छा कर रहे हैं अपनी fitness को अच्छा कर रहे हैं जब हम events करते हैं भी अपनी share करता बाकी लोग सुनते हैं तो हम एक दूसरे के growth में help कर रहे हैं किसी ना कैसे community के साथ जुड़े होना बहुत ज़ादा ज़रूरी है अगर आप अकेले रहते हैं आपको काफी ज़ादा mental health issues आएंगो जो हमने recently experience भी किया बहुत से लोग जैसे अभी lockdown हुआ लो but three point is nutritional deficiencies बहुत से लोगों को आज की रिट में लग लग nutritional deficiencies हैं किसी का vitamin B12 कम है D कम है किसी का vitamin C कम है किसे magnesium कम है zinc कम है उससे क्या होगा कि आपके mental health पे directly fit पढ़ता है और बहुत बार लोग इस चीज़ को मानते नहीं है इसमें लिखा है anxiety and depression जो आप processed और frozen food खाते हैं उसकी बज़ा से आपके mental health issues बढ़ रहे हैं उन्होंने बताया कि जादा higher intake ultra processed food का आपके various depression के symptoms को cause करता है और उसके बाद उन्होंने बताया कि youth है जो जिसका मतलब यह है कि जो already smoking और alcohol से addicted है screen time से मतलब laptop screen से addicted है वो ultra processed food से भी addicted हो रहे है ठीक है और यह सफ 16 गंटे पहले का article है और भी इन्होंने बताया जो मैं आपके साथ share करना चाहूंगा आपको बहुत इंट्रस्टेंग यह लगेगा क्योंकि लोग अकसर इन चीज़ों के बारे में नहीं बात करते हैं हम ignore करते हैं यह कोई trending news नहीं है पर इन्होंने दिखाया कि ultra processed food अकसर fiber में कम होते हैं जिसकी वज के साथ समझाए कि fiber की कामी होगी आपकी बॉड़ी में गट जो गुड़ बैक्टीरिया वो कम हो जाएगा गट हिल्थ वीक हो जाएगी और आपके ब्रेइन पर डिरिक्ली एफिक्ट आएगा इसमें और चीज़ बताई है कि इसमें जो artificial sweeteners या emulsifiers डाले जाते हैं वो डिर बॉड़ी continuous pressure में देखी अब इसका मैं example लेता हूं for example एक इंसान है जो smoking कर रहा है या drinking कर रहा है उस टाइम के तो बहुत नाच रहा होगा पाटी में है मज़ा कर रहा है पर उसके बॉड़ी एक बहुत pressure में under pressure है because उसके लिए बहुत डिफिकल्ट है उस alcohol को digest करना smoking को handle करना उसकी बॉड़ी directly damage में जा रही है तो बॉड़ी क्या करे कि बॉड़ी under stress चली जाए और stress में वो stress hormone release करेगी जिसे cortisol भी बोला जाता है उससे क्या होता है कि आपकी बॉड़ी में हाँ good bacteria भी kill होने लग जाता है fat store होने लग जाता है आपकी बॉड़ी continuous stress में रहेगी तो वो सा stress पढ़ेगा आपके brain पे इसी वज़ा से अगले दिन उठकर आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है गुसा आता है तो यह क्या होता है कि आपके moods पे बहुत ज़्यादा effect डालेगा और जो आपकी mental health issue को काफी ज़्यादा spread करेगा आपकी body में so हमें इस चीज का ध्या mental health बुरी है या मेरे health में कोई issue हो रहा है को मुझे बिमारी है तो क्या होगा कि मेरे मेरे पे और ज़्यादा stress बढ़ेगा जिससे मेरी और ज़्यादा mental health बिगड़ती ले तो यह simple है समझना ठीक है जब आप बहुत ज़्यादा बिमार हो तो आप टेंशन में आ जाते हो बह आपको change भी करना चाते है मैं माता हूं कि जादा दा लोग आज की रिट में आपको change नहीं करना चाते जिसकी वज़ाद से उनको पैसो के काफी ज़दा issues आ रहे हैं and अगर आपको आज भी पैसो पर issues आ रहे हैं काफी ज़दा तो आपको काफी ज़दा critical thinking करनी बढ़े और strong कुछ लेने पड़ेंगे अभी भी आपके पास पैसे नहीं और आप चीजों को सोच रहा है और हम चोटी-ठोटी चीजों पर यह बोल रहें कि पैसे नहीं है पैसे नहीं है तो कहीं ना कहीं हम बहुत गलत कुछ कर रहे हैं जो हमें इमीडियेटली ठीक करने की जुरूरत है क्योंकि अभी भी आपके 50% से जादा लाइफ पड़ी है जिसको आप बहुत ड्रास्टिकली इंप्रूफ कर सकते हैं अगर आप कुछ अच्छे डिसीजन्स लेंगे तो ठीक है बिल्कुल पैसे नहीं होते हैं बुलते हैं नहीं नहीं हम बिजनेस नहीं करेंगे तो आपको सोचना पड़ेगा कि कैसे आप अपनी लाइफ को बहतर करना चाहते हैं तो आपको उससे काफी जादा प्रॉब्लम्स होंगी जो मेंटल हिल्थ पर आपको डिरेक्ली अगर आपकी गट हिल्थ पहुत जादा वीक है जैसे हमने पिछले आर्टिकल में भी देखा तो आपको काफी जादा हिल्थ इशूज आएंगे बिकॉस पूर गट हिल्थ आपकी बॉड़ी में काफी जादा प्रॉब्लम्स को लीड करती है अगर आपकी गट हिल्थ वीक नहीं है मतलब आपकी बॉड़ी में गुड बेक्टीरिया काम है ठीक है तो आपको मेंटल हिल्थ इशूज आएंगे और यह भी मैं आपको एक और इस पे भी आर्टिकल दिखाना चाहता हूं कि आप देख सकते हैं कि मेंटल हिल्थ पे लिखा है पूर गट हिल्थ चैन ली रहती है और उसकी वजह से आपका काफी ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ जाती है नेक्स्ट पॉइंट जो आता है डाट इस वेरी इंट्रस्टिंग और सेवन्थ पॉइंट इस नेगेटिविटी अब नेगेटिविटी दो तरीके से होती है या तो आप की सोर्स है ठीक है दोनों चांस पॉसिबल है और अगर आपको लगता है कि हर इंसान नेगेटिव है हर इंसान गलग बोलता है ठीक है दुनिया बहुद ज़्यदा बुरी है पॉलिटिक्स में बहुत सी गलव छीज़ों हो रही है मैं गलत देश में पैदा हो गया मेरी लेके चलने हैं आप भी हो सकता है कि आप negativity का सोर्स बन रहे हैं तो आपको उसको भी गंट्रोल करना है और अगर आपके आसपास भी निगेटिव लोग है तो आपको इस चीज का भी ध्यान रिखना है और मेरे साबसे लोग भी निगेटिव नहीं होते हैं इंसान कुछ चीजों को लेके positive होता है कुछ चीजों को लेके negative होता है वह और example अगर आपके फादर बोलते हैं कि जॉब करनी चाहिए जॉब बहुत जादा अच्छी है बिजनस नहीं करना चाहिए बिजनस बहुत जाद बुरा होता है इसका मतलब वह जॉब को लेके शायद over positive है और business को लेके शायद over negative है तो आप अपने आपको कैसे ऐसी situation में protect कर सकते हैं आप क्या कर सकते हैं आप अपने फादर के साथ जिंदगी बर की बाते करिए पर जॉब और business के बारे में discuss मत करिए ठीक है जैसे कि अग क्लाश होगा और negativity spread होगी क्योंकि plus minus क्या होता है माइनस अगर आपने mathematics में पढ़ा है plus minus is always minus आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूं दुनिया बहुत perfectly balanced है बहुत perfectly balanced है और आपको यह realize होगा जतना जादा आप notice करोगे आप सोचो अगर एक इनसान का दिमाग खराब हो जाए और वो गली में निकल जाए बंदूक लेकर कि आज जो दिखेगा मार गूंगा ठीक है सोचो क्या situation हो जाएगी और ऐसे अगर 10 लोग भी देश में हो गए आप सोचो कि कितना जादा chaos create हो जाएगा actually में जादा other population 95-97% population मैं बोलूँगा कि अच्छी है लोग अच्छे है लो और आपकी life actually में बहुत जादा अच्छी है पर हम कभी-कभी जो हमारे पास है हम उसको ignore कर देते हैं और हम अपनी problem से बहुत जादा tension ले लेते हैं कि मेरे को इसने ये बोला ये बोला आपके पास internet है आपके पास खाने के लिए खाना है आपके पास छत है आप इन products को afford कर सक बोलेगी कि आपकी problems बहुत अच्छी है मेरा सपना है कि मुझे ऐसी problems हो ठीक है एक अमीर वह ऐसी है कि अच्छा अगर आपको अंबानी साम मिले और आप बोलो कि यार सर कैसी life है बोले यार बहुत बुरी life है क्या हो गया यार इतने पैसे मेरे से संभाल ली नहीं जा रहे परता नहीं कितना टेक्स देना पड़ता है मुझे सो जगावे property लेनी पड़ती है पूरी धुनिया में इंवेस्ट करना पड़ता है मैं तो बहुत जादा परेशान हो गया आप हाथ जोड़के जोड़के बहुत मुझे इसी problem दे दो मैं handle कर लो तो आपके साथ भी यह हो जी रहे हैं कि नो मिशन इन लाइफ 95-96 लोग मैं बुल हुआ उनका जिंदगी में कोई मिशन ही नहीं नहीं है मेकानिकल लाइफ कैसे की सूबह जाते काम पर शाम को वापिस आ जाते पता ही नहीं की क्यों कर रहे हैं कैसे कोई ऐसा मिशन है जिससे आप अपनी लाइफ को आप अपने असपास के लोगों की लाइफ को बेतर कर सकते हैं क्योंकि अगर आप मिशन से टाश नहीं है आपको mental health issues आएंगे ही आएंगे क्यों आएंगे मैं आपको simply explain करता हूं क्योंकि एक इंसान है जैसे जॉब पे जाता है ठीक है वो जॉब पे गया है और for example वो बैंक मे है क्लक है ठीक है बैंक में है चोड़ा documents करता है जो भी बैंक में काम करता है क्लक का basic job ठीक है तो उसको पता ही नहीं कि वो क्यों कर रहा है वो उसके अगर nine to five job है वो नौ बज़े पॉन जाएगा वो ठीक है वो बारा बज़े देखेगा कि एक बज़े लंच टाइम में बा पांच कब बज़ेंगे और पांच बज़ते ही उसके सामने जो मर्जी बंदाव हो लेगा सर कलाना क्यूं होता है ऐसा क्यूंकि काम करने का दिली नहीं करता है और आप अगर गुद्मुक सेर को रात को ग्यारा बज़े भी फून करेंगो ऐसे बात करेंगे जैसे सुबा के साथ बज़ें क्यों क्योंकि उनको उनका काम पसंद है उनको एक मिशन मिला हुए जैसे हमारा भी मिशन है कि हम दस हजार फैमिलीज को आईडियल वेट पे लेके आना चाहते हैं उनको यह नौलेज और उनकी लाइफ अच्छी करना चाहते हैं यही हमें फ्री नहीं होने द आते हैं आपको कैसे टाइम मिल जाता है कि आप एसे लोगों के साथ बैठके इंट्राक्ट भी करते हैं हमारे पास वह नहीं है हम फ्री नहीं है आपको मैं कमाल की बाद बता हूँ आप बहुत ज़्यादा है आपको बढ़ाए डिप्रेशन रेट्स कब सबसे जादा कम थे आपको बहुत जाएब अभी जैसे डिप्रेशन रेट्स हाईस टेम पूरी हिस्ट्री में सब जाए कम बदै कब थे वर्ल्ड वर वान और वर्ल्ड वर टू के टाइम पे सबसे जादा कम थे डिप्रेशन रेट्स और आप सोचे रहे उस ताइम पे लोगों के पास एक फोटो को लाइक कर दिया या उनको पस ऐसा टाइम भी था कि अभी रिष्टेदारों में क्या चल रहा है किस की शादी किस से हो गई है उनके पस बिलकूल टाइम नहीं था लोगों को बस एक ही चीज़ पता थी कि बहुत मरना नहीं है जिंदा रहना है और उसी पे इतना ज होगे उलचते रहोगे ऊलचते रहोगे और आपकी लाइफ निकल जाएगी और साथा सतर शाल के उम्हद्र है कि मेरी लाइफ एक्चुली थी कैसे और आपको समझ भी नहीं आएगा कि मैने किया क्या और आपको यही दुह होगा कि शाइल म treaties बहुत ज़ादा कमाकर हो मैं मानता हूँ कि अगर आप अपने जिन्दगी जीते हैं तो जैसे आप जैसे आपको दुनिया मिली थी नहीं उससे बहतर दुनिया होनी चाहिए हमें बच्चपन में सिखाया जाता था कि आप जिस कमरे में जाते हैं जिस जगा पे जाते हैं हम इस स्कूल में पताया जाता था कि वो पहले से बहतर होनी चाहिए मतलब कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए रूम साफ होना चाहिए आप एक उटेल में भी रुख रहे हैं हम रूम कलीन करके निकलते हैं हमें लगता है कि जैसी चीजस मिली हो उसको उससे बहतर छोड़के जाओ और जब आप दुनिया को उससे बहतर बना दोगे आप एक मिशन के साथ जुड़ जाओगे आपकी लाइफ बहुत ज़ादा बेटर हो जाएगी और आपको अक्चुली एक मीनिंग मिलेगा